हेलो इस वीडियो में हम ये जानेंगे कि डेट फॉर्मेट को कैसी बनाया जाता है कि ये बारे में सिखेंगे तो सबसे पहले हम डेट फॉर्मेट क्या होता है तो डेट फॉर्मेट जो होता है ये जो मैंने यहां पे लिखा हुए डीडी स्लैश एम एम स्लैश वाई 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 ये लिखा हुए तो इसको बोला जाता है डेट फॉर्मेट तो date format इसे हम अपने ढंक से बना सकते हैं, जैसे अगर हमने यहां पे दो बार dd है, अगर हमने एक dd लिखा हुआ है यहां पे तो इसका मतलब है यहां पे एक digit आएगा, यहां पे जो है एक digit आएगा, अगर हमने दो बार यहां पे dd लिखा हुआ है, इसका मतलब है यहां प है वो short में आएगा जैसे यह यहाँ पे लिखा हुआ है Sunday तो यह short में आएगा यहाँ पे Sunday अगर यहाँ पे चार बार डी लिखा हुआ है इसका मतलब है day जो है पूरा आएगा जैसे Sunday यहाँ पे Sunday पूरा यहाँ पे दिखाई देगा तो यह day का format हो गया इसके वाद है मंत में 2 digits यहां पर आएंगे अगर 3 बार M लिखा हुआ है इसका मतलब है short में मनत नेम आएगा जैसे यहां पर January यहां पर यह आएगा अगर date format में हमने 4 बार यहां पर M लिखा हुआ है तो इसका मतलब है जो month name है वो पूरा आएगा जैसे यहां पे January लिखा हुआ है, यह पूरा आ रहा है यहां पे, तो यह month का format हो गया, इसके बाद है year का, तो year में क्या होता है, जैसे year में अगर हमने format में दो बार yy लिखा हुआ है, तो इसके मितलब है, यहां पे 20 आएगा, बाकी यहां पे नहीं बन के आएगा, सिर्फ ज चार बार यहां पे yy लिखा हुआ है, तो यहां पे 2020 यहां पे यह आएगा, 2020 यह आएगा, तो इस प्रकार हम यहां पे date format को बनाएंगी, अब क्या है, हम यहां पे जाते हैं, जैसे यहां पे हमने date के कुछ format बना के रखे हैं, यह format कैसे बनते हैं, इनको हम यहां पे तो यह sample है, यहां पे बनाके रखे हुऊ है, आब यह sample यहां पे कैसे use के जाते है, इसको यहां पे करेंगे, तो suppose करो यहां पे हमने date लिक्जी हूई है यह 505 यह हमारा day है इसके बाद यहां पे यह हमारा month है इसके बाद यहां पे यह year है तो यह day month year यह जो है इसको हमने format चेंज करना है इस format में तो हम कैसे यह date format बनाएंगे यह जो है यहाँ पे दिखो यह hyphen दिया हुआ बीच में तो यह हमने यहाँ पे slash यह date format ऐसा बनाना है तो इसको बनाने के लिए हम क्या करेंगे यहाँ पे click किया click करने के बाद यहाँ पे number format यहाँ पे जाएंगे यहां पे जाने के बाद more number format यहां पे क्लिक करेंगे यहां पे क्लिक करने के बाद हमारे पास यह format cell dialogue box यहां पे आ जाएगा यहां पे number पे हमने क्या करना है यहां पे custom पे जाना है यहां पे custom पे क्लिक करेंगे custom पे क्लिक करने के बाद यहां पे यह दिखो यहां पर आ जाएगा टाइप यह जो है यहां पर dd लिखा हुआ है mm लिखा हुआ है yyy y y लिखा हुआ है तो यहां पर हमने अपने इसाब से यहां पर date format बनाना है तो यहां पर हाइफन है तो यहां पर हमने slash लगाना है तो इसको मिटाएंगे पहले यह सारा मिटाइआ हमने अब date format यहां पर बनाएंगे dd लिखा इसके बाद slash इसके बाद mm लिखा इसके बाद slash इसके बाद yyy यह लिखा तो यह हमने format बना दी है यह format बनाने के बाद जब हम ok पे click करेंगे तो यहां पे slash लग जाएगा यह दिखो ok पे click किया तो ok पे click करने के बाद यह दिखो हमारे पास यह slash यहां पे लग किया गया तो एक तो यह date format अगर हमने change करना है तो इस तरह से change कर सकते हैं अब यह format हमने इस format में change करना है यह देखो यहां पर day में क्या है single digit है five जैसे यहां लिखा हुआ है इसके बाद month में single digit है एक लिखा हुआ है यहां पर और यहां पर four digit है यह year है तो यह format बनाना है तो इसको बनाने के लिए हम क्या करेंगे यहां पर बीच में hyphen यह लगाना है हम यहां पर click करेंगे इसमें इसके बाद number format पर जाएंगे more number format पर जाएंगे इसके बाद custom यहां पर click करेंगे और यहां पर date format बनाएंगे यह देखो यहां पर हम date format बनाएंगे तो इसके लिए एक digit day के लिए है तो हम एक d लिखेंगे इसके बाद hyphen है इसके बाद hyphen लगाएंगे hyphen लगाने के बाद एक digit मन्त के लिए तो एक m लिखेंगे इसके बाद hyphen इसके बाद year लिखेंगे तो year में 4 डिजिट है तो इसके लिए हम 4 बार y y y y लिखा तो लिखने के बाद हम क्ये करेंगे ok पे click करेंगे तो ओके वेकली करने के बाद ये लिखो, डे में एक डिजिट आ गया, यहां पे मन्त में एक डिजिट आ गया, और एर में हमने चार वार बाई लिखा था, तो यहां पे 2020 आ जाएगा, तो इस तरह से यह डेट फॉर्मेंट भी हम यहां पे बना सकते हैं, यह बनाने के बाद यह हमारे पास डेट फॉर्मेंट है, अगर हमें बोला जाता है, कि यह फॉर्मेंट बनाओ, जिसमें कि यहां पे लिखा हुआ है, डे लिखा हुआ है, जीरो, फाइफ, यहां पे लिखा हुआ है, और साथ में क्या है, यहां पे जनवरी, यह लिखा हुआ है, तो जनवरी पूरा है ये मन्त, इसके बाद year पूरा लिखा हुआ है, तो ये कैसे हम बनाएंगे, तो इसको बनाने के लिए, यहाँ पे पहले क्लिक करेंगे, यहाँ पे क्लिक करने के बाद, number format में जाएंगे, more number format यहाँ पे क्लिक करेंगे, यहाँ पे क्लिक करने के बाद, यह जो है, format हम ने यहां पर यह format यह यहां पर चाहिए, तो हम क्या करेंगे? पहले क्या है हमारे पास? यह लिखो, जीरो फाइव, जीरो फाइव, डे है, तो यह हम इसको मिटाएंगे, जीरो फाइव, तो दो बार हम डी-डी लिखेंगे, इसके बाद, ना तो बीच में हाइफन है और ना बीच में slash है तो ये हम यहाँ पर space देंगे ये space दिया जनवरी यहाँ पर month name पूरा है तो पूरा लिखने के लिए हम 4 बार M लिखते हैं तो ये हम 1, 2, 3, 4 ये 4 बार M लिखा इसके बाद ये लिखो ना hyphen ना slash है तो हम क्या करेंगे इसमें स्पेस देंगे स्पेस दिया इसके बाद चार वार वाई लिखेंगे एक दू तीन चार ये चार वार ये लिखने के बाद अब क्या होगा ये ये जो है इस फॉर्मिट में आ जाएगा ये लिखो होके पे क्लिक किया होके पे क्लिक करने के बाद ये लिख गया है उसके बाद मंथ उसके बाद है और ये जो डेट ये जो डेट है ये सबसे पीछे लिए गई है तो ऐसा फोर्मिट कैसे बनाएंगे ऐसा फोर्मिट बनाने के लिए हम यहां पर क्लिक करेंगे यहां पर क्लिक करने के बाद नंबर फोर्मिट पर जाएंगे मौल नंबर लिखेंगे वाई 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 चार बार वाई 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 लिखेंगे इसके बाद आगे हमारे पास यहां पर मन्त है इसके बाद हाइफन लगा हुआ है तो हम यहां पर हाइफन लगाएंगे इसके बाद मन्त यह मन्त है तो हम एम एम दो बार लिखेंगे दो बार क्योंकि यहां पे double digit है इसके बाद फिर hyphen है देखो hyphen यहां पे दिये गया है इसके बाद यह day है यह भी दो बार हम dd लिखेंगे क्योंकि double digit है यहां पे तो यह dd लिखा लिखने के बाद हम जब ok पे क्लिक करेंगे तो यह format जो है यह बनके आ जाएगा यह देखो ok पे क्लिक किया तो यह format बनके यहां पे आ गया है यह लिखो अब बोला जाता है कि यह format है तो हमें यही format चाहिए है जिसमें कि यह जैन लिखा हुआ है यहां पे जैन लिखा हुआ है यहां पे जैन वरी शोट में लिखा हुआ है और यहां पे 20 लिखा हुआ है तो इस format में कैस पर जाने के भाद हम इसको मिटाएंगे अब यह फॉर्मिट बनाएंगे यह तो यह कैसे बनेगा हमें यहां मन्थ ही चाङिए और year ही चाहिए तो मन्थ में क्या है यहां में यहां फे शोट में हैjain तो jain तो हम यहां पे तीन बार M लिखेंगे ये लिखो तीन बार M लिखा इसके बाद क्या है यहां पर बीच में हाइफन है तो हम यहां पर हाइफन लिखेंगे इसके बाद क्या है यहां पर 20 है तो 20 है तो दो बार हम यहां पर YY लिखेंगे यह लिखो दो बार YY लिखा इसके बाद क्या क्या है ओक क्या है यह लिखो यह format बनके आगया है January यहाँ पे short में था यह short में बनके आगया है इसके बाद यहाँ पे 20 था और यह hyphen के बाद यहाँ पे 20 आगया है इसके बाद अगर बोला जाता है कि month पहले लिखो जैसे यहाँ पे month पहले है 01 month पहले है इसके बाद slash 05 format बनाने के लिए हम क्या करेंगे number format पर जाएंगे more number format पर जाएंगे custom पर जाएंगे और यहां पर क्या लिखेंगे यह लिखो पहले क्या है हमारे पास यहां पर month तो हम mm लिखेंगे mm क्योंकि दो digit है यहां पर इसके बाद slash लगाएंगे यह slash लगाया है इसके बाद यहां पे दो digit day में है तो हम dd लिखेंगे dd इसके बाद slash इसके बाद 20 है तो दो बार by y लिखेंगे और ok पे click करेंगे यह लिखो यह जो format है यही यहां पे बन के आ गया तो इस तरह से हम कोई भी date का format बना सकते हैं इसके बाद अगर हम चाहते हैं कि हम date format ना बनाए अपने आप ही बन के आ जाए तो यहां पे बहुत से date format बने हुए हैं जैसे यहां पे देखो यहां पे more number format पे click करेंगे custom पे तो यह देखो यह यहां पे बहुत से number format है इनको भी हम use कर सकते हैं जैसे इसको यहां पिलाते हैं यह जो format है इसको यहां से चेंज करना है तो यहां से भी हम इसको चेंज कर सकते हैं जैसे यहां पे दिया हुआ है यह day पहले है यह जो है यहां पी है और month उसके बाद है यह जो है यहां पी है तो यह format चाहिए तो यहां पे हम click करेंगे click करने के यहां पर आ जाएगा यह देखो तो इस प्रकार हम यहां पर number format में जाके more number format और custom में जाके in format का हम use कर सकते हैं suppose करो जैसे यह custom में यह date format बना हुआ है तो यह चाहिए जिसमें की क्या है day है और month जो है short में है और इसके बाद यह रहा है यह चाहिए तो यह करने के लिए इसके बाद okay पर click करेंगे इसमें यह change हो जाएगा तो इस तरह से हम custom format में जाके date format को बना सकते हैं अगर custom format में जो date format पड़े हुआ है उनका भी हम use कर सकते हैं अगर यह format date का हम change करना जाते हैं date format के जरीए तो हम क्या करेंगे यहां पर click करेंगे click करने के बाद यहां पर number format पर जाएंगे more number format पर जाएंगे और यहां पर date पर click करेंगे date पर click करने के बाद यह लिखो बहुत से यहां पर option आ जाएंगे जो भी चाहिए उसके ओपर हम click करेंगे वाई option यहां पर आ जाएगा जैसे suppose करो हमें यह चाहिए यह वाला यह format यहां पर चाहिए तो यह format apply करने के लिए हम क्या करेंगे ok पर click करेंगे तो ok पर click करने के बाद यह लिको इसमें चाहिए गाएगा तो इस प्रकार हम date format में जाके किसी भी format के उपर click करके date format को change कर सकते हैं तो इस वीडियो में हमने date format को अलग लग format में बनाना सिखा अगर आपको मेरी ये वीडियो अच्छी लगी तो please subscribe my channel धन्यवाद